राम राम किसान भाईयो सर्सों के फिल्ड के बारे में चर्चा करेंगे ये अपने एक जो फिल्ड देख पा रहे हैं इस सर्सों के फिल्ड में जो लाइन से लाइन की दूरी है वो सवाद दो फिट रखी गई है इसलिए किसानों को ये ध्यान रखना है लाइन से लाइन की द खाद का में जरूर प्रियोग करना चाहिए क्योंकि गोबिर की खाद है जो हमारे सुक्षम जीव है, उनका भोजन है, साथ-साथ में जो हमारे पोसक तत्व होते हैं उनको अवलेबル कराने में हमारे माईक्रो उर्गिनिजम ही मदद करते हैं क्योंकि सुक्सम जी पौशक तत्वों की जो दसा है उसको बदल करके फोरम को बदल करके और हमारी भसलों के लिए उपलब्द करवाते हैं इस तरीके से जो किसान भाईयों ने लेट सर्सों की बौई किया है उन्हें फर्टिलाइजर मनेजमेंट है जो अच्छा करन चाहिए सर्सों की बड़वार नहीं हो रही है तो अपने उन्नीस एन्पी के आता है या बीस एन्पी के आता है उसकी जो मत्र है पांसो ग्राम सो लिटर पाणी में गोड़ मड़ा करके साथ में सुक्सम पौशक तत्व लिक्विड है वो तीन सो एमल प्रति बिगा यदि चिड़काव कर लेते हैं जो जो लेट सर्सों की बवाई होती है उसमें फर्टिलाइजर मनेजमेंट है जो अच्छा हो जाता है तो किसानों का उत्पादन जो लेट बवाई होई है उसमें है जो अच्छा उत्पादन किसान ले सकते हैं यह यदि सुक्के में स्प्रे कर ल WDG सलफ़ाती है वो 2 kg मत्रा यूरिया 20 kg सिंचाई से पूरा सुके में और 20 kg यूरिया बाद में जिंक सलफेट है जो 33% साड़े 3 kg प्रती बगा जहां हमारी लेट बॉई होती है उपर से जब थोड़ी सी जमीन है एक दो दिनों बाद में पैर दरनेवाड़ी होजे उस टेम उच्छा उटकाव करेंगे, तो अच्छा उत्पादन मिलेगा, गोबर की खाद प्रियोप करने से हमारा जो उत्पादन अच्छा होता है सात में एक प्रगतिसील कास्तकार से बात करते हैं, जो कई सालों उसे ट्राइकोडर्मा का प्रयोगर करें गोबर की खाद में ट्राइकोडर्मा मिला करके प्रयोग करते हैं और hunี้ एसब किसान और चर्छा करते हैं किसान भाई से चर्चा करते जिल संग्रिया है और जिला हनुमानगड है और मेरा मुवाइल नंबर चुराण में 146 2528 है तो हनुमाना राम जी आपको कई परकार के पुरुषकार खेती के अंदर मिल चुके हैं चैसे वो कर्शी विज्ञान के अंदर हो कर्शी अनुन संदान के अंदर हो आत्मा करके और समानित हो चुका हूं और अब इसी साल के अंदर है इसी साल के अंदर है 22 मार्च को मुख्य मंतरी श्री माननिया शोगिलो जिने बुलाकर मुझे जैपुर बुलाकर समानित किया था और इनाम भी दिया था परमान पत्र भी दिया था तो मैं राज्य सतर्वी पर भ विजता हूँ तिलों की खेती करता हूँ और खेत में ट्रेको-डर्मा का इस्तेमाल करता हो एक ट्रोली गोवर्र की खात के अंदर लगबग है चारीस क्विटल गोबर आता है और चारीस क्विटल में आप 20 किलो ट्रेकोडरमा मिला करे उसमें पानी का छंटा मार करे और उसको साथ दिन तक उसको पल्टी मरते रहे हैं साथ दिन बाद में ओचारीश कॉंटल ट्रकोडर्मा त्यार हो गया तो आप पर हर भी के अंदर एक क्यूंटल वो गोबर क्या जो ट्रेकोडर्मों बनाया है वो छिटकाव करके और रोणी बा करके और पसलकी बिजाई करो तो यह मेरी गारंटी है कि उसमें यह जड़ गलन रोग और तना गलन रोग नहीं आएगा मेरे नहीं तो PV आता है नहीं मेरे सर्दों मेरे किलों में तो मैं इसके साथ सतमय और मीप और माहिक करता हुआ जहांपर ट्राइकोड्रमा का प्रयोग किया गए उन पसलों में नेमिटोड का जो प्रकौप है बहुत ही कम देखने को मिलता है तो अपने यह बताये है नमनराम जी गोबर की खाथ है वो वो इसानों को प्रयोग करनी चाहिए अच्छी खेती लेने के लिए अच्छी खेती अच्छा उत्पादन जब ही होगा, जब हम ज़्यादा नहीं तो एक साल में दो ट्रेली पर भी गेक मांगोवर की खात डालेंगे, और अगर ये नहीं डालेंगे तो अच्छी खेती नहीं हो सकती, अगर ज़्यादा डी एपी यूरिया डालेंगे तो हमारी जमीन है वो करते हैं, वो हमें उडामा देंगे कि हमारे बुजर्गों ने हमारी जमीन को ही खराब कर दिया, तो सभी किसान वाईयों से निवेदन है कि पशू पालन करें, और गोबर की खात करो, और गोबर की खात का इस्तिमाल करो, तो जमीन बच जाएगी, अनत था, ये पालन करो, डीएपी, यूरिया, और ये खाड डालने से तो जमीन नश्ट हो जाएगी, और सभी किसान वाईयों से यही मेरा निवेदन है, कि खेत में पसल बिल्ली करने से विजाई करोगे, तो ये जमीन में उत्वादन अच्छा होगा. बहुत ही अच्छी बात बता रहे थे, नमना राम जी मिश्रित केती करते हैं, जो पसुपालन से भी आए ले रहे हैं, साथ में जो पस्वों से गोबर प्राप्त होता है, उसमें ट्राइकोडर्मा मिलागर के और अपने खेतों में प्रयों करते हैं, जिसे जड़ गलन जाब राजस्तान कीनों स्ट्रेटों से पसुपालन की खेती की बकरी पालन की हर चीज की ट्रेनिंग ले रहे हैं, मेरे पास में अब मोके पर कम से कम है, चालिस साटी प्राप्त होंगे ट्रेनिंग के, अच्छा, तो किसान बहीं यह हमारे साथ किसान चुड़े होए थे, जो गोबर की खाद का मेतो बता रहे थे और ट्राइकोडर्मा का परियोग करना चाहिए, मिस्रित खेती है जो किसानों को अपनानी चाहिए, पसुपालन से जो हमें गोबर पराप्त होता है, खेत में डालने से हमारा जो जेवी कार्बन बढ़ जाता है, और रसाइन हमें ख हमें निकाला, आपको देखकरके दूसरे किसान, जरूर आपसे प्रेणा लेंगे। आम राम राम जी, राम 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 जी राम, वीडियो आपका कैसा लगा किसान, भाई, 서비क्र trophy करें, सब्सक्राइब करें, दूसरे किसानों तक भी पंुचाएें, जै जबान जै खिस जै भारत